गुद मॉनिक दोस्तों स्वागत आपका मेरे फांड गुरीजी चैनल में आजकी वीडियो बहुत स्पेशल है तो वीडियो के साथ में अंतक बने रहेगा अगर आपके पास केवल 5000 रुपीज है तो आपका फोटपोलियो किस टाइप का होना चाहिए किस टाइप की प्लान आ साइपी करते हैं जब जब मार्केट गिरती है तो वहाँ पर आप लमसम लगा करके आवरेज करते रहते हैं जी हां ये सबी चीज़ों के पर दोस्तों बात करने वाला हूँ प्लस आपके लिए और मेरे लिए बहुत बड़ा सप्राइज है यहाँ पे दोस्तों मुझे बताता हूँ कि 5000 रुपीज को किस तरह से आपने फोट पोल्यों में मैनेज करना है किस टाइप की प्लान आपको लेना है वीडियो स्टाट करने से पहले मेरी आपसे रिक्विस्टी है कि प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजिगा बुरी लगे तो और डिसलाइक भी कर स वो सारी चीज़े अभी आपको लाइट पता चलने वाली है, तो आंद तक रहेगा वीडियो के साथ में, और जो लास्ट में सप्राइज है, वो आपके लिए काफी स्पेशल होने वाला है, तो सबसे पहले मैं यहां कुछ important बाते बताना चाहता हूँ, यहां पे mutual fund कुछ एक- बढ़ेगा, मैं डरता नहीं हूँ, कभी-कभी loss भी हो जाता है, stock market में, जायतर loss भी हो जाता है, कर आप ऐसा करेंगे, आपको पास knowledge नहीं है, experience नहीं है, company के बारे में आप information नहीं निकाल पाते, तो stock market में आप aggressive खेलेंगे, तो loss हो जाएगा, तो मैं दोस्तों वहां से भी क यहाँ पर market बहुत तेजी से पिछले कुछ time से grow कर रही है, और जो returns है, वो काफी अच्छा मिल रहा है, मैंने बीच-बीच में लंसम भी यहाँ पर place किया था, जिसका result यह मिला, कि मेरा जो investment है, वो plus में आ चुका है, तो अगर आप, मैं यह tips जो है, आपको हमेशा देता आ गई है, आपके एक plan के नीचे 80 कंपनिया है, fund manager उसको अच्छे से manage कर रहा है, जो कंपनिया अच्छा कर रही है, उसको top मे रख रहा है, ज्यादा पैसे दे रहा है, जो कंपनिया खराब कर रहे है, उसको list out भी कर रहा है, समझ गए, अच्छे से manage कर रहा है, जिसके लिए आ माइनर सा आप से थोड़े बहुत पैसे लेता है अच्छा, स्टॉक मार्केट में आपके पास एक या दो या मैक्सिमम पांच स्टॉक होते हैं उसमें ही आपका पूरा पैसा लगा होता है मैं भुगत भोगी हूँ, कई बार दोस्तों मेरा लॉस भी हुआ कई बार मैंने पैसे भी बनाए है मैंने डेड़ महिने के अंदर एक लाख रुपे खेल करके यहाँ पर 31,000 रुपेज का प्रॉफिट निकाला है यह मैं आपसे खुल कर बता रहा हूँ, कोई भी आपको नहीं बताएगा मैं आपसे कभी भी कुछ भी छुपाता नहीं हूँ, सीरिस बात करता हूँ और वीडियो थोड़ी सी लंबी हो सकती है लेकिन बहुत इंटरस्टिंग है, अंत तक रहिएगा तो यहाँ पर मैं इस तरह से इंवेस्टमन करके इस तरह से रिटरन पाता हूँ और mutual fund के बारे में मैं आपको बता दिया मैं हमेशा आपको बोलता था, गिर्ती market में SIP को close नहीं करना है, बलकि जब-जब आपको लगे कि हाँ, यह market की सबसे down वाली position है, तो वहाँ पर आपने एक lump sum भी place करना है जब आपके पास थोड़ा सा पैसा कहीं से अगर आपने टाटा मोटर्स का example के लिए, अगर आपने टाटा मोटर्स का stock buy किया हुआ है और stock में आपको अगर गिरावाट देखने को मिल रही है और आपको लगता है कि हाँ यार यहाँ 2,4-10 रुपए नीचे जा करके वापस recover करेगा, तो वहाँ पर आपका फर्ज बनता है कि अपने पैसे को समालने के लिए, बचाने के लिए आपको एक पैसा उसमें और लगाना चाहिए, कुछ unit और buy करने चाहिए उससे क्या average हो जाएगा आपने खरीदा था example के लिए 100 रुपए पे, वो गिर करके भी 80 रुपए पे आगया है आपने एक लाफ रुपए और लगा दिया, तो जो आपका average आएगा, वो कम हो जाएगा वहाँ पर आपको 10 रुपए का ही loss होगा, जो 20 रुपए का loss होगा इस टाइप का आप average करते चलेंगे, तो आपको return बहुत अच्छा देखने के लिए मिलेगा loss में भी loss में आप recover बहुत तीजी से करेंगे, normal investor के मुकाबले और अभी आजाते हैं main मुद्दे पे, कि अगर आपके पास 5000 रुपए है, तो किस तरह से निवेश करें कि आप 4 करोड रुपए अचीव कर ले जाएंगे यहाँ पर ध्यान से देखेगा, यहाँ पर अभी आपके सामने एक screen आएगी, जिस screen में मैं आपको SIP calculator से सबसे पहले calculate करके बताऊंगा कि कितने रुपए की SIP आपको per month करनी चाहिए, जिससे आप 4 करोड रुपए के target पे बहुत ही आसानी से पहुँच जाएंगे तो मैं यहाँ पर start कर रहा हूँ, अपना screen record आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे अभी आपके सामने यहाँ पर एक screen आ रही होगी, इस screen के अंदर मैं आपको लेके चलूँगा सबसे पहले SIP calculator के अंदर आने के बाद यह काम आप भी कर सकते हैं SIP calculator को Play Store से डाउनलोड कर लिजिए, जो जो मैंने instruction दिये हैं उसको follow करके आप भी अपने future के goals को इसी तरह से बना सकते हैं और यहाँ पर हम अभी SIP calculator वाले option के उपर click करेंगे, SIP calculator में सबसे पहला option आता है monthly investment का अब monthly investment हम कितना कर रहे हैं? 5000 कर रहे हैं जो आपने thumbnail में देखा था तो चलिए यहाँ पर 5000 रुपीज लिख देते हैं Accepted return की बात आ जाती है, अभी मैं यहाँ पर 20% भी लिख सकता हूँ, 18% भी लिख सकता हूँ लेकिन यहाँ पर कुछ लोग खड़े हो जाएंगे हाथ लेकर के, 18% मिलता का है, 20% मिलता का है, 15% मिलता का है तो मैं आपको बोलना चाहता हूँ, कि मैं अभी दिखाऊंगा आपको कि कितने percent तक का return जो है, वो मिल जाता है अगर आप smartly invest करेंगे तो यहाँ पर return का कोई record नहीं होता कि कितना आप high जा सकते हैं, कोई fix नहीं होता है यहाँ पर अगर आप smart investor है तो आप 18-20, 18-20 तो हर साल खींचेंगे खींचेंगे कोई ऐसा black year हो सकता है, जैसे अभी 2018 गया है, इस type का कोई साल हो सकता हो जिसमें आप ज़्यादा income नहीं कर पाएंगे लेकिन बाकि जो 20 साल, 15 साल, 25 साल, 30 साल आप investment कर रहे हैं, वहाँ पर तो आपको growth मिलना ही मिलना है मेरी बातों को ध्यान से सुनिएगा, एक fresh investor के लिए या फिर एक कर रहे है investor के लिए, मेरी बाते बहुत health करती है मैं दोस्तों काफे research करने के बाद आपके लिए video बनाता हूँ, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 5000 रुपीज मैंने डाल दिया, 18% नहीं पकड़ेंगे, यहाँ पर केवल 15% पकड़ेंगे, अब कुछ लोग ये भी बोलेंगे 15% कहा मिलता है, तो वीडियो के साथ में प्ली दोस्ता है कि मेरे पास एक घर हो, मेरे बच्चों को पढ़ाने के लिए अच्छा खासा पैसा हो, तो उतने time तक 30 years तो complete हो ही जाते हैं, मेरा जहां तक idea है, आप अपने हिसाफ से को कम ज्यादा भी कर सकते हैं, तो आपके पैसे कम ज्यादा होंगे, अगर आप time period कम करेंगे तो यहाँ पर 4 करोड की जगह आपको हो सकता हो, 3 करोड मिले, धाई करोड मिले, इस तरह का target आपको दिखाई देगा, तो यहाँ पर हमने 31 years पकड़ा है, 31 years के बाद यहाँ पर next option आता, inflation का, यहाँ पर inflation महंगाई दर जो है आपकी पिछले साल की 2017 to 18 की जो रही है, वो 3.3 तो आप Google करेंगे, आपको जो है दिखाई दे जाएगा, तो आप यहाँ पर चलिए, हम यहाँ पर लिख देते हैं, 3.3% यानि कि जो हमारा 3.3% जो है, वो inflation होगा, अभी मैं यहाँ पर calculate बटन के उपर click करूँगा, आपको यहाँ पर idea लग जाएगा, कि हमारा जो पैसा है वो किस लेबल पर जा सकता है, 5000 रुपीज पर मन्त, 15% का annual return, उसके बाद 31 years तक हम निवेश करने वाले हैं, जी हाँ, और जो हमारा inflation होगा, वो दोस्तो 3.3 होगा, कभी-कभी यह 4 भी होता है, तो यह fractulate करता है, जब यह fractulate करता है, तो आपका return भी तो fractulate करता है, तो इसके आप बेफिकर रही है, जो मैं दिखा रहा हूँ, वो आपको motivate करेगा investment करने के लिए, यहाँ पर calculate बटन के उपर click करेंगे, calculate बटन के उपर click करते हैं, आप यहाँ पर देख सकते हैं, आपका जो target है, जो मैंने thumbnail में दिखाया है, वो आ चुका है, यहाँ पर आपको चार करो 7,48,510 रुपए टोटल बनते हैं, जी हाँ, यहाँ यहाँ पर 4 करोड 7,48,510 रुपीर जो है, आपके टोटल बनेंगे investment से, एप्रॉक्स हो सकता है, इससे थोड़ा उपर नीचे जो है, आपको दिखाई दे सकता है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, सारी चीजे जो है, यह पैसे को इस लेबल तक बढ़ा सकता है, और अभी बात कर लेते हैं, कि हमको किस टाइब के फंड लेने चाहिए अपने फोट पोलियों के अंदर, अगर आपके पास केवल 5,000 रुपए हैं investment करने के लिए, और अभी यह भी देखेंगे कि हमको जो return है, वो कितने परसंट का म मिल सकता है, अगर हम यहाँ पर निवेश करते चले तो, तो अभी बात कर लेते हैं किस टाइब के plans आपके portfolio में होने चाहिए, अगर आप केवल 5,000 रुपीज पर मन्त ही निवेश कर सकते हैं, तो यहाँ पर मैं आपको एक important बात बताना चाहता हूँ, कि अगर आपको छोट 28%, कभी वो 70%, कभी वो 60% और कभी वो 10% भी आपको देगा, यहाँ पर एक balance portfolio में आपको बना कर दिखाने बाला हूँ, तो सबसे पहली जो choice होगी मेरी इस portfolio के अंदर, यह मेरी personal research है, मेरी study, मेरी analysis है, तो मेरे recording ही मैं बात करूँगा, यहाँ जो सबसे पहला plan मैं चुनना चा दूसरा होना चीए, आपके पास एक अच्छा सा multi-cap, multi-cap क्या होता है, हर type की company में निवेश करने वाले fund को multi-cap कहते हैं, वो small में भी निवेश करते हैं, वो समौंदर की बड़ी मचली में भी निवेश करते हैं, और आप कह सकते हैं कि वो जो है, यह कुछ death में भी investment करते हैं bonds में भी करते हैं, तो यह जो मिला और जुला जो मिसरण हैं, इसको ही आप multi-cap कह सकते हैं, बहुत सरल भासा में मैंने आपको बताया है, इसके बाद यहाँ पर next जो fund होगा, केवल तीन fund मैं आपको recommend करूँगा, तीन से ज़्यादा लेने की जूरत नहीं है, 5000 के अंदर, कु हैं, तो वैसे मैं यह aggressive investor के लिए बोल रहा हूँ, अगर आप जो है, नॉर्मली investment करना चाहते हैं, आपको एक अच्छा portfolio चाहिए, balance portfolio चाहिए, तो आपके पास एक balance fund का होना बहुत important है, तो आज की वीडियो में तीन fund मैंने आपको बता दिये हैं, multi-cap, mid-cap और एक balance fund, 5000 plan जो हैं, वो buy करने चाहिए, तो कुछ plan मैं आपको दिखाऊँगा, जो आप ले सकते हैं, इन portfolio के लिए, तो चलिए अभी चलते हैं, मेरे laptop के उपर, तो आप देख सकते हैं, कि अभी है आप मेरे laptop के उपर, यहाँ पर जो सबसे पहला fund मैंने खुला हुआ है, आप यहाँ पराग पार एक long term equity fund, इसका मैंने review भी बनाया था, उस video की link आपको नीचे description में छोड़ दूँगा, आप जाके देख लीजेगा, वहाँ पर आपको पता चलेगा कि मैंने इस fund के बारे में कितनी deeply आपको information दी है, तो पराग पार एक long term equity fund, एक multi care family का fund है, और इसकी जो performance रही है, वह बहुत बढ़िया रही है, आप यहां मेरे screen पर देख पा रहे होंगे, इसने पने benchmark को beat किया है, बलकि market जो है, वह बहुत ही ज़्यादा वालटाइल रही है, पिछले कुछ time से, लेकिन फिर भी इस fund ने अच्छा performance दिया है, इसके मुकाबले दूसरी multi cap जो है, वह का पर देख सकते हैं, इसके one year का return प्लस में आपको दिखाई देगा, जी हां, बहुत सारे plan ऐसे हैं, जो minus 10, minus 14, ऐसे दिखा रहे हैं, जो small cap type की fund है, लेकिन यहां पर आपको plus दिखाई दे रहे है, 6.94% जो है, प्लस में दिखा रहा, जी हां, और उसके बाद जब देखेंग 15% का, यहां से ज़्यादा भी मिल सकता है, हो सकता हो, किसी साल आपको कम भी मिल सकता है, तो आप यहां पर देख सकते हैं, जो two years का return रहा है, वो 29.53% रहा है, तो यह दोस्तो कम नहीं होता है, बात कर लेकर three years return की, तो आप देख सकते हैं, 57% का return दिया है, यह 2017 वाला साल था जब SBI के small cap जो fund था, वो 70% से ऊपर का return छू लिया था, तो आप समझ सकते हैं, कि किस type का return जो है, एक अच्छा multi cap आपको दे सकता है, तो यह multi cap बेस्ट है, अगर आप SBI के साथ में हैं, SBI के multi cap के साथ में हैं, तो भी कोई दिक्कत नहीं है, अगर आप यहां पर कोटिक के multi cap के साथ में हैं, तो भी आपको कोई दिक्कत नहीं है, आप बने रहें, अच्छा अभी बात कर लेते हैं, कि यहां पर हमारा multi cap तो हो गया, multi cap के बाद कौन से वो mid cap fund है, जो आपको अपने portfolio के अंदर रखने हैं, इस 4 करोर के target को अचीव करने के लिए, तो यहां पर मैं चाहूंगा, जो मेरा मनपसंद fund है, DSP family से है, यहां पर DSP का mid cap जो fund है, वो काफी outstanding performance देता आया है, और इस time पर मेरा जो plan मैं आपको दिखाया है, वो DSP का mid cap ही था, और उसके जो return है, वो आपने live देख लिया है, तो यहां पर जो अगला mid cap आपको recommend करना चाहूंगा, वो य लेकिन यहां पर बात आती है, एक या दो लेने की, तो आप इन में से कोई ले सकते हैं, अब कुछ लोग पूछेंगे कि मैं तो किसी और mid cap के साथ में, मैं SBI mid cap के साथ में हूँ, तो आप मुझे बताओ SBI mid cap कैसा है, तो SBI mid cap भी अच्छा है, लेकिन मैं एक बात बताना च स्टार्ट कर रहे हैं, तो यहां पर आप यह ले सकते हैं, अगर आप already SBI mid cap के साथ में हैं, तो आपको इसमें आने की कोई जूरूत नहीं है, आपका वो fund अच्छा है, बस आपको 1% के return का फर्क आएगा, इससे ज़्यादा का फर्क आपको नहीं देखने के ले मिलेगा, ल अगला जो fund है, जो मेरा सबसे favorite fund है, L&T का mid cap, यह fund भी दोस्तों काफी outstanding performance देता आया है, और आप अपने इस portfolio के अंदर L&T mid cap भी ले सकते हैं, अगर आपको DSP नहीं लेना है, तो L&T का mid cap भी ले सकते हैं, अच्छा next जो fund है, वो भी दोस्तों मुझे काफी पसंद है, अगर मुझे कोई बोले कि 3-4 fund के नाम बताओ, तो ये 3-4 fund मेरे मुपर ही रहते हैं, और इसके लावा एक दोर है, जो 5 fund के अंदर मैं line up करता हूँ, तो यहाँ पर जो अगला fund है, वो काफी कमाल का written देता है, और उसका जो asset size है, काफी बड़ा है, यहाँ पर SDFC mid cap opportunity fund जो है, मैं आपका पैसा जरूर बनेगा, अभी बात कर लेते हैं तीसरे और आखरी fund की, जो यहाँ पर आपको एक stability provide करेगा, यहाँ पर 70% death में होगा, bonds में होगे, और 30% equity में होगा, तो एक stable return आपको देने के लिए fund जो है, वो जाने जाते हैं, उनके नाम होते हैं balance fund, जी हाँ, अगर अगले balance fund की, तो वो आता है L&T family से, जी हाँ, अगर आप L&T का mid cap लेते हैं, और आप सोच रहे हैं कि यार L&T का balance fund लिया जाए, तो आप बिल्कुन सही सोच रहे हैं, वहाँ से benefit यह होगा, अगर market घर जाती है, और आपका mid cap थोड़ा सा तूट जाता है, balance fund नहीं जो आप balance fund के रूप में अपने portfolio में ले सकते हैं, L&T hybrid equity fund काफी अच्छा fund है, इसके साथ में भी आप जा सकते हैं, as a balance fund, बात कर लेते हैं अपने आखरी balance fund की, वो है SBI family से, अगर आप SBI small cap के साथ में चल रहे हैं, SBI mid cap के साथ में चल रहे हैं, वैसे SBI small cap के अंदर lump sum allow नह fund मैंने आपको बता दिये हैं, इनको लेकर के आप new invest कर सकते हैं, अब यहाँ पर बात आजाती कि किस में कितना पैसा लगाया जाए, अब यह भी तो सोच रहे होंगे कि यहाँ पर fund भी बता दिया, portfolio भी बता दिया, return भी दिखा दिया, और 4 करोड पे किस तरह पहुंचेंग मीड कैप में, अगर आपको लगता नहीं यार थोड़ा सा रिस्क हो सकता है, मैं सेफ जाना चाहूंगा, balance portfolio चाहिए मेरे को, तो यहाँ पर आप करिएगा 2000 रुपे मीड कैप में, आपको idea लग गया, और उसके बाद जो balance fund बज जाता है, multi-cap बज जाता है, उन दोनों को सारे लोग guess कर रहे थे कि यह क्या है, तो यह और कुछ नहीं है, हमारे fund गूर जी फैमली का silver play button है, और तह दिल से अपका शुक्रिय करतना चाहता हूँ, मैं दोस्तों आज भावक हो गया हूँ, इसको देख करके, मुझे उम्मीद नहीं थी कि यह भी हमें मिलेगा, मैं तो तो guys जैसा कि आप देख पार है कि यह है हमारा silver play button और इसकी करते हैं फटाफट unboxing क्योंकि मुझे से रहा नहीं जा रहा है, चली इसको खोल लेते हैं अपने एक रामपूरी जाकु से, और कुछ इस तरह के packing में आपको यह देखने के लिए मिलेगा, यह एक लाग subscriber पूरी हो जी का जो silver play button है, वो यह रहा, और मेरे टेक्नो नवील फैमली का जो silver play button है, वो पहले से ही आ चुका है, आप यहाँ पर देख सकते हैं, और यह वाला हमारा find बुर जी का है, और इसको देखने के बाद मुझे बहुत खुशी हो रही है, क्योंकि इस चैनल से मैंने इतनी उम यह आप देख सकते हैं, इसको देखने के बाद काफी खुशी हो रही है मेरे को, और I hope आपको भी उतनी ही खुशी हो रही होगी, तो guys यह वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो, तो please इस वीडियो को like कर दीजेगा, चैनल को subscribe करके notification bell दबाएगा, तब ही मेरे दोरा बन सिल्वर प्ले बटन जो है वो में क्या है, thank you so much, जाहिंद बंदे मातरम